sapne me kale kutte ka katna एक अशुभ सपना है, लेकिन इसकी तीन awasthaye होती है जो तीनों अलग अलग संकेत देती है। सपने में जब आप देखते हैं कि आपको किसी काले कुत्ते ने काट लिया तो इसके तो अशुभ परिणाम होते हैं, लेकिन अशुभ परिणाम तीन प्रकार से होते हैं। पहला होते हैं कि अगर आप सपने में देखते हैं कि आप अपने घर, अपने आंगन या अपने घर के करीब कहीं पर हैं और आपको काले कुत्ते ने काट लिया, तो ये सपना संकेत करता है कि आने वाले समय में आपके फैमिली मेंबर, आपके दोस्त या आपके किसी रिश्तेदार से आपको धोखा मिल सकता है। ये धोखा छोटी या बड़ी हो सकती है। ये धोखा आपको ज़्यादा परेशान करने वाली हो सकती है या आपको कम परेशान करने वाली हो सकती है, लेकिन किसी न किसी प्रकार से आपको धोखा मिलेगा जिसे आप महसूस करेंगे, ऐसा कोई धोखा आपको मिलेगा। सपने में जब आप देखते हैं कि आपको घर के बाहर कहीं पर काले कुत्ते ने काटा है, जहां कोई सुनसान जगह है और आप उससे बचने की कोशिश कर रहे हैं, भागने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन फिर भी वो आपको काट लेती है, तो ऐसी स्थिति में आपके घर के बाहर के जो जान पहचान के लोग हैं या फिर जो आपका कार्य क्षेत्र है जहाँ पर आप कार्य करते हैं, चाहे आपका कार्य क्षेत्र स्टडी करते हैं तो जहाँ पे आप पढ़ते हैं, स्कूल कॉलेज इत्यादि हो सकता है, या फिर आपका जो जॉब वगैरह करते हैं तो उस क्षेत्र की बात मैं कर रहा हूँ, वहाँ पे किसी न किसी सदस्य से आपको धोखा मिल सकता है। आपके साथ धोखाधड़ी वो सदस्य कर सकता है जो आपके लिए पछतावा का कारक बन सकता है। लेकिन सपने में देखते हैं कि किसी काले कुत्ते ने आपको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा दिया है, शरीर के किसी अंग को काट लेता है या फिर आपको ज़्यादा जख्मी कर देता है, तो ये सपना संकेत करता है कि आने वाले समय में आपको शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से काफ़ी ज़्यादा कष्ट का सामना करना पड़ सकता है। किसी प्रकार की शारीरिक दिक्कत या मानसिक दिक्कत आपको हो सकती है।